जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका Vijaypath Defence Education में। आज है 18 दिसंबर 2020। इस वीडियो में डिस्कस करेंगे 18 दिसंबर के मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन, जो कि आपके आने वाले सभी एग्जामों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। चाहे फिर आपका एग्ज़ाम बैंकिंग का है, रेलवे का है, एचपीएसएससी या फिर एचपी पुलिस का, जितने भी आने वाले स्टेट या गवर्नमेंट एग्ज़ाम है उन सभी के लिए आपका daily current affair most important है। आप हमारा बेसिक फाउंडेशन का कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं, जो कि रहेगा आपके लिए एक साल का और कवर करवाएगा आपके आने वाले सभी एग्ज़ामों को। आप अपनी तैयारी इसमें बिल्कुल बेसिक के साथ कर सकते हैं, जिसमें आपको मिलेंगी online test series, special notes और बुक्स। सो जल्दी से जल्दी आप हमारा श्योर बैच स्टार्ट कर सकते हैं Vijaypath Defence Education में। सो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है वीडियो का, सुप्रीम कोर्ट कोलिजियम ने जस्टिस हिमा कोहली को किस राज्य के हाईकोर्ट की पहली महिला चीफ जस्टिस नियुक्त किया है? तो ऐसी जो हमारी हिमा कोहली हैं उनको हाईकोर्ट की पहली महिला चीफ जस्टिस नियुक्त किया गया है। वो कौन सी राज्य की पहली महिला चीफ जस्टिस बनाई गई हैं? तो उस राज्य का नाम है तेलंगाना। तेलंगाना की बात करते हैं तो भारत का ट्वेंटी नाइन्थ जो है ये हमारा राज्य है। और हिमाचल की अगर बात करते हैं, हिमाचल के वर्तमान के चीफ जस्टिस कौन है? तो उनका नाम है के एल करियप्पा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, साल 1959 में हिंद केसरी का खिताब जीतने वाले निम्नलिखित में से किस पहलवान का 86 वर्ष की उम्र में निधन हो गया? तो ऐसे कौन से हमारे हिंद केसरी का खिताब जीतने वाले व्यक्ति थे जिनका हाल ही में निधन हुआ है? तो उनका नाम है श्रीपति खांचनाले, जिनको कि हिंद केसरी का खिताब मिला था 1959 में। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट वन है, गृह मंत्रालय ने हाल ही में किस सांसद एवं अभिनेता को बाई कैटेगरी की सुरक्षा प्रदान की है? तो ऐसे कौन से सांसद हैं जो कि बीजेपी के हैं और अभिनेता भी हैं जिनको बाई कैटेगरी की सुरक्षा जो है वो हमारे गृह मंत्रालय द्वारा प्रदान की गई है? तो उनका नाम है सनी देओल। ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। सनी देओल की बात करते हैं तो बीजेपी के ये वर्तमान के सांसद हैं और साथ में ये अभिनेता हैं जिनको बाई कैटेगरी की सिक्योरिटी जो है वो गृह मंत्रालय द्वारा प्रदान की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विजय दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? तो विजय दिवस जो है वो 16 दिसंबर को मनाया जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि विजय दिवस जो है वो भारत और किस देश के आ, आ, किस देश के बीच जो युद्ध हुआ था वहां पे भारत ने विजय प्राप्त की थी, उसके लिए ये मनाया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय तटरक्षक बल के बेड़े में किस नई स्वदेशी नौका को शामिल किया गया है? तो ऐसी कौन सी नौका है जिसको भारतीय तटरक्षक बल के बेड़े में शामिल किया गया है, मतलब कि भारतीय कोस्ट गार्ड में उसको शामिल किया गया है, तो उसका नाम है इंटरसेप्टर सी फोर फाइव फोर। तो ऑप्शन ए जो है ये इसका बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुजरात में कच्छ में कितने महत्वाकांक्षी परियोजनाओं का शिलान्यास किया है? तो उनका जो है ये होम टाउन है गुजरात, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का। तो <clears throat> इन्होंने जो है वो गुजरात में हाल ही में तीन जो है वो काफ़ी बड़ी परियोजनाओं का शिलान्यास किया है। तो ऑप्शन सी जो है ये इसका बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश के प्रधानमंत्री अगले साल गणतंत्र दिवस 26 जनवरी 2021 के समारोह में भारत के मुख्य अतिथि होंगे? तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ऐसे कौन से देश के प्रधानमंत्री हैं जो कि भारत आएंगे 26 जनवरी 2021 को एज ए गेस्ट? तो वो हैं हमारे ब्रिटेन के प्रधानमंत्री और उनकी बात करते हैं तो उनका नाम है जॉनसन। और सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की हिमाचल की एक झांकी जो है वो आपको देखने को मिल सकती है 26 जनवरी 2021 को, वो झांकी रहेगी आपकी अटल सुरंग की। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट वन है, ड्रग कंट्रोल ऑपरेशन पर भारत और किस देश के बीच हाल ही में द्विपक्षीय बैठक आयोजित की गई है? तो भारत और किस देश में हाल ही में कंट्रोल ऑपरेशन पर एक बैठक आयोजित की गई जिसको नाम दिया गया द्विपक्षीय बैठक, तो उस देश का नाम है म्यांमार। म्यांमार की बात करते हैं तो इसका पुराना नाम था बर्मा। आई होप आपको सारे के सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट लगे हैं। आप हमारा श्योर बैच स्टार्ट कर सकते हैं सी एच एस एल और एम टी एस का। सी एच एस एल की जो लास्ट डेट रहेगी वो है आपकी 19 दिसंबर 2012 लास्ट डेट अप्लाई करने की। सो जल्दी से जल्दी आप हमारा श्योर बैच स्टार्ट कर सकते हैं। हमारा एचपी पुलिस का एडवांस बैच भी स्टार्ट हो चुका है जो कि रहेगा मिशन 2021 के लिए। सो आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी। हमारे साथ व्हाट्सएप ग्रुप के साथ भी आप जुड़ सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।